आज मैं भारतीय समाज बीए पार्ट फर्स्ट ईयर का चैप्टर शुरू कर रही हूँ। भारतीय समाज का पहले हम पाठ पाठीय परिदर्श के बारे में चर्चा करते हैं। तो समाजशास्त्र एक विशिष्ट सामाजिक विज्ञान है जो समाज का क्रमबद्ध और व्यवस्थित अध्ययन करता है। इस क्रमबद्ध एवं व्यवस्थित अध्ययन का उद्देश्य समाज की संरचना और परिवर्तन को समझना है। जहाँ समाजशास्त्र में भारतीय समाज का अध्ययन किया जाता है, उसका भी उद्देश्य भारतीय समाज की संरचना तथा उसमें होने वाले परिवर्तनों का वैज्ञानिक विधि से अध्ययन करना होता है। तो शोध परिवर्तन पद्धतियों को वैज्ञानिकों ने दो प्रकारों में बांटा है, व्यवहारिक या हम इसको बोल सकते हैं क्षेत्रीय, और दूसरा है सैद्धांतिक एवं पाठीय। सैद्धांतीय शोध का एक उपप्रकार पाठीय परिदर्श होता है। पाठीय परिदर्श में समाज से संबंधित जो कुछ लिखित सामग्रियां हैं, मतलब जो लिखी जा चुकी है, उसका अध्ययन करके हम समाज की संरचना, प्रकार्य, परिवर्तन आदि को समझने का प्रयास करते हैं। पाठीय जैसा नाम से स्पष्ट है, ये जो पाठों में है, जो लिखित रूप में है, वो सामग्रियों से जब हम समाज का अध्ययन करने के की कोशिश करते हैं तो वो पाठीय परिदर्श होता है। इसी प्रकार से व्यवहार्य शोध पद्धति के एक प्रकार क्षेत्रीय परिदर्श में समाज का सर्वेक्षण करके उसकी संरचना एवं कार्यों को समझने का प्रयास किया जाता है। भारतीय समाज के पाठीय तथा क्षेत्रीय परिदर्श को समझने से पूर्व इन दोनों पद्धतियों के अर्थ एवं महत्व को समझना बहुत आवश्यक होता है। तो हम पाठीय परिदर्श का अर्थ समझते हैं, यानी मीनिंग ऑफ टेक्सचुअल व्यू। तो पाठीय परिदर्श में समाज से संबंधित उपलब्ध लिखित सामग्रियों का गहन अध्ययन किया जाता है एवं लिखित सामग्रियों से ही समाज का सत्य, प्रमाणित, विश्वसनीय चित्र प्रस्तुत किया जाता है। पाठीय परिदर्श उन्हीं समाजों में तैयार करना संभव है जिन समाजों का लिखित साहित्य उपलब्ध है। बिल्कुल सही है, क्योंकि जब तक हम लिखित साहित्य के आधार पर ही किसी समाज का अध्ययन कर रहे हैं और जब तक हमें उसकी लिखित सामग्री उपलब्ध नहीं होगी तो हम समाज के बारे में अध्ययन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि पाठ्य का अर्थ होता है पाठ या लिखित सामग्री से संबंधित होना। वह सामग्री जो पाठ संबंधी, पाठ विषयक, पाठगत या पाठालोचक है, पाठीय सामग्री कहलाती। पाठीय सामग्री के जो प्रमुख स्रोत हैं वो धर्म ग्रंथ होते हैं, उपनिषद होते हैं, पुराण, स्मृतियाँ, महाकाव्य, ऐतिहासिक एवं समसामयिक ग्रंथ संबंधी लाक्ष्य, विदेशियों में लिखित जो सामग्री उपलब्ध है या लिखित साहित्य भी हम कह सकते हैं, उन स्रोतों के आधार पर इसे तैयार किया जाता है।
तो पाठीय परिदर्श के शब्दकोश में अनेक जो अर्थ दिए जाते हैं, जैसे दृश्य हो गया, तस्वीर, दृष्टिकोण, नज़र, अवलोकन, पर्यवेक्षण, विचार, आशय या अभिप्राय। यहाँ पर परिदर्श तात्पर्य है दृश्य यानी तस्वीर या वस्तु स्थिति से लगाया जाता है। तो पाठीय परिदर्श से तात्पर्य है समाज की संरचना एवं परिवर्तन की वास्तविक स्थिति का वर्णन एवं व्याख्या करना। समाज का पाठीय परिदर्श ऐतिहासिक एवं ऐतिहासिक दोनों प्रकार का हो सकता है, क्योंकि विशुद्ध विशुद्ध जो अनुसंधान होता है उसमें पाठीय सामग्री का अंतः वस्तु विश्लेषण करके हम समाज से संबंधित तथ्यों, आंकड़ों, विशेषताओं आदि को ज्ञात करके समाज के परिदर्श को तैयार करते हैं। इसका संबंध पाठ भाषाई अभिव्यक्तियों एवं लिखित संचार के साधनों से होता है। यह गुणात्मक, वस्तुनिष्ठ, व्यवस्थित अंतर्वस्तु विश्लेषण पर आधारित होता है तथा इसका प्रयोग ऐतिहासिक लिखित सामग्री के आधार पर सामान्यकरण या परिदर्श तैयार करने के लिए किया जाता है। तो इस प्रकार पाठीय परिदर्श का जो उल्लेख उद्देश्य है उसको हम समझते हैं। पाठीय परिदर्श के विश्लेषण के चरण या फिर इसका उद्देश्य इस प्रकार है। अध्ययन की रूपरेखा सबसे पहले हम इसका निर्माण करते हैं, फिर संबंधित लिखित सामग्री को एकत्रित किया जाता है, अंतःवस्तु का विश्लेषण करने के लिए तथ्यों का चयन किया जाता है, इकाइयों का चयन होता है, फिर इकाइयों का वर्गीकरण होता है, तथ्यों का वर्गीकरण एवं व्याख्या होता है, पाठीय परिदर्श प्रस्तुत करना। तो इस प्रकार ये इसके स्टेप हैं जिसको हम फॉलो करते हैं। समाज का पाठीय परिदर्श ऐतिहासिक तथा ऐतिहासिक दोनों प्रकार का हो सकता है। समाज के लिखित जो साहित्य पर आधारित अध्ययन ऐतिहासिक पाठीय परिदर्श कहलाता है। अब पाठीय परिदर्श का अध्ययन निम्न दो भागों में बांट सकते हैं, जैसे भारतीय समाज की पाठीय सामग्री के स्रोत, भारतीय समाज का पाठीय परिदर्श। भारतीय समाज की पाठीय सामग्री के स्रोत के अंतर्गत हम पढ़ते हैं कि ऐसे कौन-कौन से स्रोत हैं जिससे हमें भारतीय समाज में भारत के समाज किस प्रकार थे हम उसकी जानकारी प्राप्त कर सकें। तो इन सबको हम पांच भागों में विभक्त करते हैं। जैसे फर्स्ट है भारतीय धर्म ग्रंथ, यानी इंडियन रिलीजियस जो बुक्स हैं उसमें हमारे समाज, हमारे परिवार, कर्तव्य, कृषि, इन सब के बारे में किस प्रकार लिखा गया है। दूसरा होता है ऐतिहासिक एवं समसामयिक ग्रंथ, यानी उस समय जो ऐतिहासिक थे और उस समय के काल में किस प्रकार का समाज चल रहा था।
तीसरा है पुरातत्व संबंधी साक्ष्य। फोर्थ है विदेशियों के विवरण और फिफ्थ है मध्यकालीन पारसी एवं अरबी साहित्य। तो सबसे पहले हम चर्चा करते हैं भारतीय धर्म ग्रंथों के बारे में। भारतीय धर्म ग्रंथों में सबसे इम्पोर्टेंट फर्स्ट हम बात करते हैं ब्राह्मण धर्म ग्रंथ की। तो ब्राह्मण धर्म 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 ग्रंथ हैं, उनको हमारे चार वेद पाए जाते हैं, जैसे ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अर्थवेद सर्वोपरि स्थान रखते हैं। तथा अन्य धार्मिक ग्रंथों में जैसे ब्राह्मण, आरण्य, उपनिषद, वेदांत, सूत्र ग्रंथ, स्मृति साहित्य, महाकाव्य, पुराण आदि। इन ग्रंथों के पाठीय अध्ययनों से ज्ञात होता है कि तत्कालीन भारतीय समाज एवं संस्कृति की दशा कैसी थी तथा इस काल के उपनिषदों से हमें आर्यों के धार्मिक जीवन वे किस प्रकार व्यतीत करते थे, वे राजनीतिक जीवन किस प्रकार व्यतीत करते थे, उनकी सामाजिक संरचना, आर्थिक जीवन किस प्रकार का था। इसके साथ साथ ही उस समय समाज क्या था, परिवार क्या, कर्तव्य, कर, कृषि आदि से संबंधित प्रथाओं एवं उत्सवों की जानकारी मिलती है। इनमें राज्य, मनुष्य के पारस्परिक संबंध, वर्ण आश्रमों का भी विशद विवेचन मिलता है। तो भारतीय समाज के विकास से संबंधित सामग्री के महत्वपूर्ण स्रोत हैं स्मृति साहित्य, महाकाव्य, पुराण, मनुस्मृति, याज्ञवल्क्य, नारद, बृहस्पति, पाराशर स्मृतियाँ, रामायण, महाभारत, प्राचीनतम महाकाव्य उल्लेखनीय स्रोत हैं। इनमें तत्कालीन राजनैतिक, भौगोलिक, संस्कृति, समृद्धि, रहन सहन आदि का विस्तृत विवेचन मिलता है। दूसरा हम बात करते हैं बौद्ध धर्म साहित्य के बारे में। तो विशाल बौद्ध साहित्य में पिटक, जातक, पाली, संस्कृति बौद्ध आदि का भी उल्लेख है। जैसा कि हमने पहले भी सुना है कि त्रिपिटक होते हैं बौद्ध धर्म ग्रंथों के तीन, उसमें फर्स्ट है विनय पिटक, सुत्त पिटक एवं अभिधम्म पिटक। तो इन सब में उपनिषेद, सिद्धांत, दर्शन, भिक्षु भिक्षुणों के दैनिक जीवन, आचार विचार, विधि निषेध आदि का भी विवेचन मिलता है। तो जातक धर्म ग्रंथों में बौद्धकालीन भारत की सामाजिक, सांस्कृतिक, धार्मिक, आर्थिक, राजनीतिक व्यवस्थाओं की महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है। जैसे कि पाली बौद्ध, संस्कृत बौद्ध धर्म ग्रंथ में अशोक तथा उनके वंश, इस काल से संबंधित सामाजिक सांस्कृतिक विशेषताओं का वर्णन मिलता है। इसी प्रकार से बौद्ध धर्म ग्रंथ महावस्तु, ललित विस्तार, बुद्ध चरित्र, सौंदरानंद काव्य, दिव्यानंद, मंजुश्री मूलकल्प आदि। इन महत्वपूर्ण ग्रंथों में महात्मा बुद्ध का जीवन, सिद्धांत, कथाओं, मौर्यों के पूरे से लेकर हर्ष के समय की राजनीतिक घटनाओं का वर्णन मिलता है।
उसी प्रकार हम बात करते हैं, थर्ड है जैन धर्म ग्रंथ। तो ईसा की प्रथम शताब्दी से छठी शताब्दी तक के काल में अनेक जैन धर्म ग्रंथों का उल्लेख हुआ, जैसे परिशिष्ट पर्व हुआ, भद्रबाहु चरित्र हुआ, जैन आगमन ग्रंथ हुआ, अनेक व्याख्याएँ, टीकाओं की रचना की गई। जैन धर्म ग्रंथ के महत्वपूर्ण ग्रंथों जैसे कथाकोश, त्रिलोक प्रज्ञप्ति, लोक विभाग, पुष्पश्रव कथाकोश, आराध्य कथाकोश, स्थविरावली, आवश्यक सूत्र, भावती सूत्र, कालिका पुराण आदि महत्वपूर्ण ग्रंथ हैं। तथा इन ग्रंथों में तत्कालीन भारतीय समाज की बहुत सी महत्वपूर्ण परिदर्श सामग्री मिलती है। तो इस प्रकार हम हमने अपने बौद्ध जो उस समय के हमारे भारतीय धर्म धर्म ग्रंथ थे उनके बारे में चर्चा करी है। दूसरा है ऐतिहासिक एवं समसामयिक ग्रंथ, यानी कि उस समय ऐतिहासिक कौन कौन सी रचनाएँ हुई, जैसे पाणिनि की अष्टाध्यायी, कौटिल्य की अर्थशास्त्र, पतंजलि की महाशय, गार्गी की संहिता, स्वप्न वास दत्ता, संगम साहित्य, मुद्रा राक्षस राक्षस, मत विलास प्रहसन, हर्षचरित्र, कल्हण की राजतरंगिणी आदि अनेक जो समय साहित्य मिलता है। इन ग्रंथों में भारत के कई स्थानों की जातियाँ, समाजों की शासन पद्धतियाँ, सामाजिक जीवन, आर्थिक दशा, कानून आदि का विवेचन मिलता है। इसी प्रकार कौटिल्य अर्थशास्त्र ऐसे ग्रंथ उदाहरण हैं। संगम साहित्य में द्रविड़ संस्कृति, आर्य संस्कृति का प्रभाव एवं दोनों के समन्वय से मिश्रित संस्कृति का भी प्रभाव हमें देखने को मिलता है। इससे आगे की चर्चा हम नेक्स्ट क्लास में करते हैं। धन्यवाद।